हेलो दोस्तों, Lawrence academy में आपका स्वागत है। अभी तक हमने किया है कि पोर्तुगीज़ इंडिया कब आए और उनका क्या सिग्निफिकेंस रहा इंडिया की हिस्ट्री में। आज हम करेंगे डचों के बारे में कि डच कब आए इंडिया में और उनका मेन गोल क्या था। मैं हूं आपके साथ नवनीत राज और देर न करते हुए इस लेक्चर को हम अब स्टार्ट करते हैं। डचों के बारे में पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो डच थे वो कहाँ रूल करते थे। तो सिंपल सा आंसर है उसका नीदरलैंड। जो किंगडम ऑफ नीदरलैंड था उसे ही हम डच कहते थे। जब dutch इंडिया आए तो उस समय यहाँ रूल कौन करता था? यहाँ रूल करते थे पोर्तुगीज़। तो जब dutch इंडिया आए तो उनका कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो गया पोर्तुगीज़ के साथ, और इसी कॉन्फ्लिक्ट में उन्होंने पोर्तुगीज़ को हरा दिया और यहाँ पे एज आ ट्रेड मोनोपोली और साथ ही साथ मिलिट्री पावर के रूप में उभर के आगे। अब ये कब से स्टार्ट हुआ? पंद्रह सौ छियानवे में एक जो डच मैन था जिसका नाम कॉर्नेलिस डे हाउटमैन था, वो कहाँ पहुँचा? सुमात्रा पहुँचा। जब वो सुमात्रा पहुँचा तो उसने देखा कि यहाँ पर ट्रेड की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है और इसीलिए उन्होंने डचों ने क्या किया, उसके बाद सोलह सौ दो ईस्वी में East India Company of Netherland की स्थापना की। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि जो नीदरलैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो कब बनी, तो आंसर है सोलह सौ दो ईस्वी। तो जब ये कंपनी बन गई, East India Company of Netherland बन गई, तो उसे कुछ पावर भी दी गई। ये कौन कौन सी थी? एक तो ये वॉर भी कर सकती थी, मतलब ये वॉर का डिसीजन खुद ले सकती थी और साथ ही साथ ट्रीटीज़ संधियां भी कर सकती थी। और दूसरा, जो स्ट्रेटेजिक पोजीशन वाली जितनी भी टेरिटरी थी उन्हें क्या कर सकती थी, ये पोजेस कर सकती थी, उसे एक्वायर कर सकती थी। अब तीसरा था कि जितनी भी फैक्ट्रियां इन्होंने बना ली, डचों ने बनाई, उसे क्या कर सकते थे, फोर्टिफाई कर सकते थे, दुर्गीकरण कर सकते थे उनका। अब ये तीन है जो उन्हें पावर दी गई थी। तो जब dutch इंडिया में आए तो उन्होंने अपनी सबसे पहली जो फैक्ट्री थी वो स्थापित की मसूलीपट्टनम में। और आप ये पूछेंगे कि जो मसूलीपट्टनम है वो कहाँ पर है, वो है आंध्र प्रदेश में। और स्थापित कब की? सोलह सौ पाँच ईस्वी में। तो आपसे ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि जो डच थे उन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ बनाई, तो सिंपल आंसर क्या है, मसूलीपट्टनम। अब जब उन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री बना दी तो उनका कॉन्फ्लिक्ट चला हुआ था वैसे भी किसके साथ, जो पुर्तगाली थे तो उनके साथ तो उनका कॉन्फ्लिक्ट चला हुआ था। तो इसी कॉन्फ्लिक्ट में उन्होंने क्या किया, जो नागापट्टनम की टेरिटरी है पुर्तगाली से हड़प ली, उसे कैप्चर कर लिया। और जो नागापट्टनम है ये भी कहाँ है, ये है मद्रास में। और मद्रास किसका पुराना नाम है, ये है चेन्नई का पुराना नाम।
अब उसके बाद जो 1610 ईस्वी में उन्होंने एक दूसरी फैक्ट्री बनाई जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्री थी उनकी, उसका नाम था पुलिकट। पुलिकट कहाँ है? नॉर्थ ऑफ मद्रास, मतलब चेन्नई के नॉर्थ में है क्या? पुलिकट। और ये क्या बन गया उनका मेन सेंटर बन गया इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के लिए। और इसी पुलिकट फैक्ट्री को बाद में नाम दिया गया फोर्ट जैड्रिया का। क्या नाम दिया गया ये आपको पता लग गया होगा। अब जो उन्होंने पुलिकट के बाद कुछ और फैक्ट्रीज भी बनाई, उनका नाम क्या क्या है? जो 1616 ईस्वी में उन्होंने बनाई सूरत की फैक्ट्री, फिर 1641 में बनाई भीमलीपट्टनम की फैक्ट्री, और 1645 में क्या बनाई कराईकल की, और सोलह में चिनसुरा की, और सोलह सौ अट्ठावन में बनाई इन्होंने कुछ ज़्यादा फैक्ट्रीज। क्या क्या थी वो? कासिम बाज़ार, बारागौर, बरांगौर, पटना, बालासोर और नागापट्टनम। और सोलह में क्या बनाई? कोचिन की फैक्ट्री। अभी तक हमने ये कर लिया कि जो डच थे उन्होंने अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड, अपने सेटलमेंट कहाँ कहाँ की थी। अब जैसे ही अंग्रेज़ इंडिया आए तो डचों और अंग्रेज़ों के बीच राइवलरी स्टार्ट होगी और इस राइवलरी में कौन जीता उसे हम आगे करेंगे। सत्रहवीं शताब्दी तक जो डच थे उन्होंने पुर्तगालियों को जीत लिया था, इंडिया से उन्हें एक्सपेल कर दिया था और साथ ही साथ सीलोन यानी श्रीलंका से भी एक्सपेल कर दिया था। जो सीलोन है वो श्रीलंका का ही पुराना नाम है। और साथ ही सोलह सौ इक्यालीस ईस्वी में क्या किया, मलक्का को भी जीत लिया डचों ने। हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था कि मलक्का में जो पुर्तगाली थे उन्होंने अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड स्थापित किया था, तभी वो अपनी ट्रेड में मोनोपोली स्थापित कर पाए थे। तो उसे भी किसने जीता? डचों ने जीत लिया। और साथ ही साथ सोलह सौ ईस्वी में क्या हुआ, सोलह सौ बावन ईस्वी में उन्होंने केप ऑफ गुड होप को भी जीत लिया। किसने जीता? डचों ने। अब इसी केप ऑफ गुड होप के थ्रू होके कौन आया था इंडिया? पुर्तगाली आए थे और ये जगह भी उन्होंने डचों ने जीत ली। अब साथ ही साथ इंडोनेशिया भी जीत लिया डचों ने। अब इंडोनेशिया में एक इम्पोर्टेंट जगह है एम्बोइना। एम्बोइना को भी जीत लिया डचों ने और इसे क्या किया, फोर्टिफाई कर दिया। और इसी अम्बोइना से अंग्रेज़ों और डचों के बीच राइवलरी स्टार्ट होगी। अब कैसे, अब आगे देखते हैं। अब जो क्लाइमैक्स पहुंचा उन दोनों की, मतलब अंग्रेज़ों और डचों की शत्रुता का, वो एक घटना से पहुंचा जो कब हुई, सोलह सौ तेईस ईस्वी में। इसमें जो डच थे उन्होंने 10 इंग्लिशमैन, 10 ब्रिटिशर और 9 जापानियों का कत्लेआम किया। किस किस जुर्म में कि ये स्पाई कर रहे थे, मतलब जासूसी कर रहे थे। इस क्राइम में dutch थे उन्होंने इन दस ब्रिटिशरों और नौ जापानियों का क्या किया, कत्लेआम कर दिया। और यहाँ से स्टार्ट हुई अंग्रेज़ों और डचों के बीच राइवलरी। और ये राइवलरी कब तक रही? सत्तर सालों तक रही, सेवेंटी ईयर तक। और इस दौरान जो ब्रिटिशर थे वन बाय वन करके उनकी डचों की जितने भी सेटलमेंट थे जो हमने प्रीवियस पढ़े उन्हें जीतते चले गए। अब हम आगे देखते हैं कि और क्या हुआ। तो जब ये राइवलरी चलती रही तो सोलह सौ सतासठ ईस्वी में क्या हुआ, अंग्रेज़ों और जो dutch थे उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया कि हम भी युद्ध कर रहे हैं, हम आप भी युद्ध कर रहे हो, तो दोनों को नुकसान हो रहा है, इसीलिए क्या करेंगे, कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। तो इस कॉम्प्रोमाइज़ में क्या बोला गया कि जो इंडोनेशिया है <clears throat> उस पर कंट्रोल होगा किसका, डचों का, और जो इंडिया पे कंट्रोल होगा वो किसका कंट्रोल होगा, ब्रिटिशर का, कि ना dutch इंडिया में इंटरफेयर करेंगे ना ही ब्रिटिशर इंडोनेशिया में इंटरफेयर करेंगे। और इसी तरीके से जो dutch को मोनोपोली मिल गई ब्लैक पेपर और स्पाइसेस के ट्रेड में, कहाँ पर, इंडोनेशिया में। अब देखते हैं कि हम जो इंडिगो है इंडिया में वो कहाँ कहाँ dutch उसका मैन्युफैक्चरिंग करते थे, कहाँ करते थे, इंडिगो का सेंट्रल इंडिया में। सेंट्रल इंडिया आपको पता है कि central India Uttar Pradesh etcetera etcetera, उसे क्या बोलते हैं, सेंट्रल इंडिया। और टेक्सटाइल, टेक्सटाइल और सिल्क कहाँ होती थी, बांग्लादेश में। और राइस कहाँ होती थी, गंगा वैली में। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि डचों का इंडिया से डिक्लाइन क्यों हो गया, तो इसका मेन रीज़न है अंग्रेज़ों और डचों के बीच चलने वाली राइवलरी, शत्रुता उनके बीच जो चली, इसी के कारण डचों को अपने इलाके अंग्रेज़ों को वन बाय वन लूज़ करने पड़े। और साथ ही उनके बीच चलने वाले कंटिन्यूस वॉर, कितने वॉर हुए ये हम आगे करते हैं। जो पहला वॉर हुआ उनके बीच वो हुआ 1652 से 1654 तक। इस वॉर का जो मेन रीज़न था वो था अंग्रेज़ों द्वारा पारित किया गया नेविगेटिंग एक्ट। इस एक्ट में ये बोला गया था कि अंग्रेज़ों का जो सी रूट है उसे अगर आपने सेफ रखना है तो मेन उसे बचाना है डचों से, और यही जो एक्ट था ये जड़ बन गया अंग्रेज़ों और डचों के बीच वॉर का। और जो सेकंड anglo-dutch वॉर हुआ वो हुआ 1650, 1665 से 1667 तक।
हमें इसके बारे में डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये पता होना चाहिए कि कितने वॉर हुए और कब कब हुए। और जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको बता दूंगा। अब जो थर्ड anglo-dutch वॉर हुआ वो कब हुआ? वो हुआ 1672 से 74 तक। अब जो मेन बैटल हुई इनके बीच, जिसने ये डिसाइड किया कि इंडिया में कौन राज करेगा, वो हुई बैटल ऑफ हुगली या बैटल ऑफ चिनसुरा के नाम से भी इसे जानते हैं। ये हुई नवंबर 1759 में। और इसी बैटल में जो डच थे वो कम्प्लीटली हार गए, उनका इंडिया से सफाया हो गया और उन्हें मजबूर होना पड़ा इंडिया छोड़ के जाने के लिए। ये थी बैटल ऑफ हुगली। ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है आपसे कि किस बैटल के बाद डचों को, डचों का प्रभाव इंडिया से ख़त्म हो गया, तो वो थी बैटल ऑफ हुगली। अब हम ये देखते हैं कि रीज़न क्या थे, जो एक्चुअल रीज़न थे उनके डाउनफॉल के, वो कौन-कौन से थे। तो पहला रीज़न था कि डच कभी भी, कभी भी इंटरेस्टेड नहीं थे एम्पायर बिल्डिंग में। उनका साम्राज्यवाद मतलब अपने राज्य को स्थापित करने में कभी भी उनका इंटरेस्ट नहीं था। मेजर फोकस उनका किस पे था? सिर्फ ओनली ऑन ट्रेड पे था, सिर्फ व्यापार पे ही था उनका। और व्यापार में भी उनका जो कमर्शियल इंटरेस्ट था वो कहाँ था? वो था स्पाइसेस में। और वो स्पाइसेस की लैंड कौन सी थी? वो था आइलैंड ऑफ इंडोनेशिया। और ये मेन रीज़न था कि इंडिया में वो अपनी ग्रिप को स्ट्रॉन्ग क्यों नहीं कर सके। और इसी तरह जो डच थे उनकी जो प्रेजेंस रही इंडिया में, इंडिया सब कॉन्टिनेंट में, वो रही 1605 से 1825 तक। अब I hope कि आपको ये वीडियो समझ आई होगी, अच्छी लगी होगी और आपके जो डाउट्स थे वो कंप्लीट हुए होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.